नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। दोस्तों, आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। तो दोस्तों, आगे वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं कि आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला।
दोस्तों, किसी परियोजना को क्रियान्वित करने का उचित समय है। आज कोई बहुत बड़ी दुविधा भी दूर होगी। घर के वरिष्ठ तथा अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन से कई मुश्किलों का भी समाधान निकलेगा। मानसिक शांति प्राप्त करने के लिए किसी आध्यात्मिक स्थल में भी कुछ समय अवश्य व्यतीत करें। इससे आपका सकारात्मक दृष्टिकोण पारिवारिक व सामाजिक गतिविधियों में उचित व्यवस्था बनाकर रखने में सहायक होगा। पारिवारिक सदस्यों तथा रिश्तेदारों के साथ संबंध और अधिक बेहतर बनेंगे। बच्चों की ओर से कई शुभ समाचार मिलने से घर में प्रसन्नतापूर्ण वातावरण रहेंगे। आर्थिक स्थिति बेहतर बनेंगे। नज़दीकी संबंधियों के साथ मेल मुलाकात होगी तथा किसी विशेष मुद्दे पर लाभदायक विचार विमर्श भी होगा। धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय व्यतीत होगा। आज का दिन भाग्योदय कारक है। आपकी वाक्पटुता तथा कार्यशैली में से लोग प्रभावित होंगे। दौड़ धूप तो अधिक रहेगी। प्रॉपर्टी संबंधी कार्य संपन्न होंगे। घर में भी आध्यात्मिक और सकारात्मक वातावरण बना रहेगा। दोस्तों, यह राशि के लोग अपने कार्यों के प्रति पूर्ण रूप से सजग रहे। इस समय गृह स्थितियां आपके लिए बहुत अनुकूल है। अचानक ही किसी अनजान व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए फायदेमंद रहेंगे। अगर वाहन लेने संबंधी योजना बना रहे हैं तो समय उचित है। आज आप अपनी चतुराई द्वारा किसी समस्या का समाधान पाने में सक्षम रहेंगे। जो काम पिछले काफ़ी समय से रुके हुए या अटके हुए थे, आज अल्प प्रयास से ही पूरे होने की संभावना है। किसी रिश्तेदार द्वारा शुभ समाचार मिलने से खुशी मिलेगी। चलिए दोस्तों, इसी के साथ बात कर लेते हैं नेगेटिव की। परंतु इस बात का ध्यान रखें कि कहीं भी हस्तक्षेप ना करें, क्योंकि इसका दुष्प्रभाव आपके ऊपर ही आएगा। प्रॉपर्टी संबंधी किसी कार्य में रुकावट आ सकती है, जिसकी वजह से टेंशन रहेंगे, परंतु इस समय धैर्य बनाकर रखना ही उचित है। दूसरों के मामले में बिना मांगे सलाह देने से आप स्वयं ही मुसीबत में पड़ सकते हैं। स्वभाव में ईगो और गुस्से जैसी स्थिति न आने दें, इसकी वजह से कई बनते काम बिगड़ दे सकते हैं। किसी भी संबंध को मधुर बनाकर रखना जरूरी है। दोस्तों, व्यक्तिगत कार्यों के साथ साथ बच्चों की समस्याओं पर भी अवश्य ध्यान दें। आपका सहयोग उनके आत्मविश्वास को बढ़ाएगा। अगर भूमि बेचने संबंधी कोई योजना बना रही है तो आज उसे स्थगित रखें, क्योंकि दोस्तों अभी समय अनुकूल नहीं है। समय की कीमत को अवश्य पहचानें। उचित समय पर काम न करने से आपको नुकसान ही होगा।
बच्चों को भटकाव की वजह से पढ़ाई से ध्यान हटेगा। घर के बड़े बुजुर्गों के मान सम्मान का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, मन में कुछ नकारात्मक विचार भी उठ सकते हैं। अनुभवी लोगों के संपर्क में कुछ समय व्यतीत करें अथवा एकांत में बैठकर आत्मचिंतन करें। कोई कोर्ट संबंधी मामला उलझ सकता है, किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग अपनी पढ़ाई व करियर के प्रति फोकस रहें। इस समय फिजूल खर्ची पर कटौती रखें। सोशल मीडिया तथा व्यर्थ की गतिविधियों में समय नष्ट न करें। दोस्तों, बात कर लेते हैं व्यवसाय की। इस समय प्रतिस्पर्धा का माहौल बहुत अधिक मेहनत तथा समय लगाने का जरूरत है। इस समय आपकी योजना और कार्यशैली आपके व्यवसाय को और अधिक गति प्रदान करेगी। नौकरी पेशा व्यक्ति अपने फाइलें तथा दस्तावेज पूरी तरह से व्यवस्थित करके रखें। व्यवसायिक मामलों में पैसों के लेन देन को लेकर सावधानी रखें। काम के दबाव की वजह से आप खुद को फंसा महसूस करेंगे। ये मेहनत आपके लिए बेहतर साबित होगी। मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वाले लोग जल्दी ही तरक्की पा लेंगे। दोस्तों, कार्यक्षेत्र में कोई दुविधा होने से भाइयों या नज़दीकी दोस्तों की मदद जरूर लें। इनकी सलाह से कई परेशानियों से निजात मिलेगी। किसी भी गैर कानूनी काम अथवा नकारात्मक प्रवृत्ति के लोग से दूरी बनाकर रखें। बिजनेस बढ़ाने के लिए नई योजना बनेंगे। लंबित मामलों निपटाने के लिए भी यह समय उचित है। पार्टनरशिप संबंधी व्यवसाय में पुराने मतभेद समाप्त करने में आपका विशेष सहयोग जरूरी है। नौकरी में तरक्की संभव तथा लक्ष्य भी पूरा होगा। आज दूर दराज से कोई महत्वपूर्ण संपर्क स्थापित होंगे। अच्छे ऑर्डर भी मिलने की संभावना है। मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंधित कार्यों को करने के लिए समय अनुकूल है। नौकरी पेशा लोगों के ऑफिस का माहौल शांतिपूर्ण रहेगा। कामकाज को लेकर पूरी गंभीरता और संदिग्धी रखें। लापरवाही की वजह से नुकसान हो सकता है। कोई भी व्यावसायिक निवेश करने से पहले अच्छी तरह से जांच पड़ताल अवश्य करें। नौकरी में छोटी छोटी समस्या आएगी, परंतु बॉस अथवा किसी वरिष्ठ अधिकारी का सहयोग भी मिलेगा। दोस्तों, मैं बात कर लेते हैं लव लाइफ। पति पत्नी आपसी सहयोग द्वारा घर की किसी समस्या को सुलझाने में समक्ष रहेंगे। दोस्तों के साथ भी कोई फैमिली गेट टुगेदर होगा। जीवन साथी की सेहत को लेकर चिंता रहेगी, परंतु आपका सहयोग घर के वातावरण को उचित बनाकर रखेगा। पति पत्नी के बीच किसी मुद्दे को लेकर कहासुनी हो सकती है। प्रेम संबंधों में पारिवारिक स्वीकृति मिलने से मन प्रसन्न रहेंगे। जीवन साथी का आपके मुश्किल समय में पूरा सहयोग रहेगा, जिससे आपके आत्मविश्वास तथा आत्मबल में और अधिक वृद्धि होगी। परिवार तथा व्यवसाय के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। प्रेम संबंधों में भी नजदीकी आएंगे। दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा। प्रेम संबंधों में उजागर होने की आशंका है, जिसकी वजह से दिक्कतें आ सकती है। दोस्तों, बात करते हैं स्वास्थ्य की। गैस व कब्जियत की शिकायत रहेगी। अल्प आहार लें तथा आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक सेवन करें।
स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, किसी भी तरह की चिंता न करें। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु वर्तमान वातावरण से अपना बचाव अवश्य करें। दोस्तों, दवाइयों की बजाय योगा, व्यायाम तथा जीवन शैली में बदलाव करके अपने स्वास्थ्य को ठीक रखें, परंतु घर के किसी वारिस व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर चिंता रह सकती है। नसों में खिंचाव और दर्द की समस्या परेशान करेंगे। व्यायाम अवश्य करें, गैस बनाने वाली चीज़ों का सेवन त्याग दें। दोस्तों, अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, हर पूर्णिमा के दिन सुबह सबसे पहले पीपल को जल दें और लक्ष्मी मंत्र की एक माला का जाप करें। ऐसा करने से धीरे धीरे आर्थिक परेशानी दूर होगी और सुख शांति बनी रहेगी। दोस्तों, आपके घर में पैसा नहीं टिक रहा है तो यह उपाय जरूर करें। एक डिब्बे में आटे को रख दें, उसमें पांच तुलसी के पत्ते और दो केसर के दाने रख दें। याद रखें कि शनिवार के दिन ही आटे को पिसवाएं और उसमें चना जरूर मिलवाएं। ऐसा करने से आपकी समस्या दूर हो जाएंगे और पैसा टिकने से कोई नहीं रोक सकता है।
दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक चार है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय छठी माँ जरूर लिखें। धन्यवाद।